मेना से करद आही ही माचल दुलहन मेल में लाई बनाई उश्य अवे भारी मना रहे भोजन सब को रहे कराए दान धरम खुब किये जम कर दिल में खुसिया नहीं सवाए ने उता दे उताओं को दिये थे राजा है माचल आवशर पाए देवों का शमान किये हैं राजा है माचल सीस जुकाए भोजन चल कर पहले कीजिये नमर निबेदन किये हैं जाए चले सहस उठ करके देविता चले सहस उठ करके देविता करने को भोजन मुसिकाए करके भोजन त्रप्त हुए जब कहने लगे बात समझाए सुनिये राजन बात हमारी जरा गोर से ध्यान लगाए सती हो गई उमा भावानी तुमसे कथा छुपी है ना आय पुत्री रूप में आपके घर में जन्म सती लेगी सुख पाए मेना बनेगी उमा की माता कहते देवता है समझाए सुन देवों की बात हमाचल सुन देवों की बात हमाचल हो आनेंद तिराई मुसिकार चल दिये स्वर्गे लोक को देवता राजन को सब बात बताए सयन कक्छ में गए हमाचल मेना बेठी नंजर जुकाए लगे बताने सारी कहानी मेना रानी को समझाए सुन कर मगन हो गई मेना खुसी जिया में नहीं समाए बीता समय हमाचल के घर खुसिया बाजा रही बजाए पाओ हुए भारी मेना के पाओ हुए भारी मेना के राजा मगन रहे मुस्काए बीता है नो मास महिल में मेना बनी है मातायाय मेहल में गूजी है किलकोरी मेना मगन बेटी जनमाय खुस है परवति राजी हमाचल के दासी रही समचार सुनाय दिये उतार कर हार गली का नेंग पदासी रही हर साई धोली नगाले तासे बजते मधुर मधुर संगीत सुनाय मेना की सब सक्या जुट गई मेना की सब सक्या जुट गई बिटिया को सब रही दोले राए देख देख बेटी की सूरत खुसी जिया में नहीं समाय नाम करण करने की खातिर ग्यानी मुनी गई है आय पारबती है नाम सुता का सुनिये राजन ध्यान लगाय सुन कर नाम मगन हुए राजा सेस्ट जनों को सीस जुकाय त्रब्र गती बिटिया की बढ़ती रही आंगन में दोड़ी लगाय देख देख में नाखुस होती देख देख में नाखुस होती मा बनने सुक रही है बाई बीता पचपन हुई सयानी चिन्ता दिल में रही सताए साधी कहां करू बेटी की राजा जी रहे बात चलाए बुला लिये हैं पास पुरोहित चिन्ता अपनी रही सुनाए सुन्दर बर गिर जा की खा तिरे हो जी ये तीनों लोक में जाए अगर आपको बर मिल जाए तिलक लगा देना हरसाए पाकर अग्या राजा जी की है पाकर अग्या राजा जी की चले पुरोहित जी मुसिकाई पहले गई स्वर्गे लोक में इंद्र से कहे बात समझाए साधी कर लीजे गोरा से सहरा लीजे मात सजाए सुनकर इंद्र लगे मुस्कानी कहने लगे बात समझाए सिव जी की खा तिर गिर जाजी मेना घर में जनमी आए चले पुरोहित उठकर उस दम अगनी लोक में गई है आए अगनी द्यो से लगे बताने अगनी द्यो से लगे बताने आने का कारण समझाए अगनी द्यो शिव शंकर जी को गिरजा का बर रहे बताई गई जहाँ भी राज पुरोहित सभी रहे वही बात बताई ठक कर बाप इस महले में आए सारी बात कहे समझाए सोच में पढ़ गए राजा ही मान चले सब है बिधी का लेख जनाय लिख जो किसमत में बिटिया के बिधी का लेख तरे गनाय पारवती को बुला लिये पारवती को बुला लिये है प्यार सिपास लिये बेठार सारी कथा बताई हस कर सुनती पारवती सर्माए तुम ही बता दो बिटिया रानी कुछ भी नहीं रह मुझे सुझाए कान में उठकर पंदत जी के फिर जाने है दिया बताई सुनकर पारवती की वानी रहे पुरोहित जी मुसकाई किहने लगे हिमांचल जी से सुनिये राजन ध्यान लगाई सिर संकर दुनिया के माल के सिर संकर दुनिया के माल के बर गिर जाके रही जनाई इक चाहे यह पारवती की यही नाम बो रही बताई राजी हो गए राजा हिमांचल केहने लगे बात समझाए सुनिये पुरोहित जी अब जाकर सिब को दी जेत लक लगाई चले पुरोहित साथ मिनाई कैलास परवत गए है आए बेठेते जहां ओ घड़दानी पी रही गाजा धुमा उडाई सगरी बदन में भस में लगिये सगरी बदन में भस में लगी है साविरी सूरत रही सुआई बम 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 नारा है हर दम सेवक गड़ है रहे लगाई जहां देखो तहां खड़े निसाचर भूत पिसाज ग्रहे चलाई देखे नाई भोला की हरकत नाई बहुत गया घबिराई गोरी गोरा को काला दोलहा नवा बहुत रहा घबिराई बार बार पंडित से कहता चलो यहां से भाग पराई यहां भूतन का लगा है मेला यहां भूतन का लगा है मेला नहीं तो जान बच्चे गीनाई सन की पागल दोलहा फिर भी क्यों गिरजा को रहे फसाई पाप लगेगा तुमको पंडित बात मान लो रह समझाए बार बार पंडित समझाते चुप रहो बैठो सांती बनाए नाई सुन पंडित की बाते सुन कर रहा बहुत घवराए नंजर पली जब टक भोले की पूछे पंडित से हर साई कैसे आना हुआ बिप्रिबर कैसे आना हुआ बिप्रिबर दो कारण जल्दी बतिलाए सत्रू मीत हितना ता हमेशा पराबरी का ठीक जनाए कहां गिर्जा महलों की रानी में कंगार सुन ध्यानी लगाए महलों का सुक यहां गिर्जा को भला कहां से दूगा लाए पती बना कर मुझको गोरा कोई सुक पाएगी नाए भांग पड़ेगा यहां पीसना भोला बात रहे समझाए चले जाए पंडित बाबा चले जाए पंडित बाबा भला एसी मेरा हजनाए पर पंडित नहीं बात तुमाने भोला रहे बहत बहकाए तिलक के बाद कहां दच्छणा आप दोनों का दूगा लाए फिर पंडित बोले कर जोरी ब्रत रहे क्यों बात बनाए लगे बताने पंडित बाबा आने का कारण समझाए परवत राजिह मंचल जी की सुनिये सिवजी ध्यान लगाए बिटिया पारबती एक भोली बिटिया पारबती एक भोली जिसके एक च्छा रहा बताए पती रूप में आतक चाहिए दूजा कोई नहीं सुझाए करने तिलक आपका स्वामी आये हैं हम अज्या पाए सुन कर सारी बात महादियो पंडित से कहते समझाए बड़े हमंचल जी राजाए भारी महल मेरा सुहाए वो दनवान में निर्धन योगी रिस्ता हमारा जमी गनाई बेद पुरान बताते मुनिवर बेद पुरान बताते मुनिवर सुनिये बात को ध्यानी लगाए नहीं चाहिए हमें दच्छना लीजे आप तिलक लगवाए चुक हो हसते ओ घड़दानी पंडित तिलक रहा है लगाए भसम उठा कर दिये दच्छना रख लिए बाबा मात लगाए एकेसा उपहार दिया है नाई रहा बहुत गुर रहा है फेकी दिया भोले की भसम को नाई है रस्ते में जाए मंगर पुरोहित जी घर लेकर मंगर परोहित जी घर लेकर राखे गए है अपने आई भर गया है घर हीरा मोती से नवा देख रहा घबिराई कहां से मुद्राई इतनी पागए लगा पूछने अरजी लगाई बता दिया सब पंदित जीने सुन करना आई रह गुर राए हुआ इसमें भी मेरा हिस्सा जगणा करन लगा रिस्याई बात गई राजा के पास है गई हिमान चल सुन घबिराई एके सा दामाद मिला है एके सा दामाद मिला है बात समझ में आवे नाय सुनी है जब की में आरानी गुसा बहुते रही दिखाई घोर अन्याई परोहित जीने पारिबती संग किया भुजाई मिला भिकारी पति गिरजा को रोती ने नन आस बहाई इतनी सुन्दर बिटिया मोरी भिक मंगा संग दिया लगाई चोविट से घंता गाजा पीता जूम सभांग धतूरा खाई तब तक आए राजा है मन चल तब तक आए राजा है मन चल मेना रोती नीर बहाई है स्वामी क्या दोस बता दो कहती रानी है चिलाई कहती है मन चल लेख बिधी का तारे कभी तरेगा नाए बीता समय मधुर बेला का पत्र दिये राजा भेजवाई सिव संकर डमरूवाले को दिये पुरोहित पत्र ले जाए पढ़कर पत्र हसे सिव शंकर रहे जिया मैं बोधे लगाई सेष्ट भवन खाने की बस्तु में स्रिष्ट भवन खाने की बस्तु में सब सुबदाहे लिए जताए बस बाराते आने है बाकी परते सिव जी ध्यानी लगाई है बड़ा गर्वी मंचल जी को चल कर लूँ जर था ही लगाई कितना रासन भरा महल में सोच रहे भोला मुसकाई बूढ़ा बन कर बूढ़े बेल पे गई हिम अन्चल नंगर में आई दोसिस्यों को साथ लिए दमरू सिंगी धरे बजा रुक गई जाकर एक बग्या में रुक गई जाके एक बग्या में देखते राजा नंजर उठाई कभ बरात ले भोला शंकर आएंगे नहीरा सुझाई बहुतों को भेजा राजन ने रुकी बरात कहा है आए घूमत दूत बग्या में आया पूछ तबावा से हर साई कोई बरात आपने देखी सुनकर बोले सिव मुस्काई में ही हूँ गिर जाका दूला हमी बराती रहे बताई सिस्त हमारे साथ में दोहे सिस्त हमारे साथ में दोहे और कोई यहां आया है नाय गिर जाकी सक्या बग्या में घूमत घूमत गई है आय पूछन लागी है जोगी बाबा कही बरात रुकी है आय फिर वही बात कहे शिव संकर सारी सक्की गई गुसे आय लगी गालिया शिव को देने कया है जोगी तूप गिलाए घर बराते बता दोगे तुम खाना दूँगी तुम्हे खिलाए एक सक्की हस करके बोली एक सक्की हस करके बोली रहे मगन भोला मुस्कार मैं ही हूँ गिरजा का दूला जाकर उनको देओ बताए जिसे पुरोहित तिलक लगाया वही पुढ़ा में गया हुआ जाकर कह देना गिरजा से साफ साफ तुम बात चेता लगी पीटने भोला जी को सब सक्किया है जोर लगाय लगी खीचने पेर पकड़ कर सिब जी को सब रही सता डंडा ले कोई बेल को मारे दंडा ले कोई बेल कुमारे कोई गड़ो को रही सता रोते भागे सिस भोला के फिर बोले सिब जी मुसकाई सुनो हे गिरजा की सक्कियों तुम मज़ा आ रहा हमको आज लात घूस ससरा ले के प्यारे कहने लगे भोला हर साई जितना चाहो हमें सता लो बुरा तनिक मानूगा नाय आगे बापस सिस फिर दोनो नन्दी बेल गए है आए सिब जी उन्हें लगे समझाने दिब जी उन्हें लगे समझाने सुनिये नन्दी ध्यानी लगाई मज़ा बड़ा ससरा ले में आया नन्दी हस्ते पूछ हिलाए मारे पीट कर सारी सक्या बापस चली है जब हरसाई छोड़े दिये जोला से भोला भवरा उन्हें लिए दोडाई कोमल तन पे लगे कातने सक्या भागी रही चिलाए भागी मेल में जान बचाव कर बिसकी पीडा सहीन जाए देखूने सब सक्या हस्ती देखूने सब सक्या हस्ती पार बती वी रही मुस्ताई सारा हाल सुनी जब गिरजा हस्ती मोह पे हाते लगाए है अल भंगी शिव संकरजी उनकी लीला कही न जाए फिर गिरजान छुप कर उनको पीडा सारी दिया भगा लोट के दूत आए बिचारे राजा से कहते समझाए कहीं बरात दिखी नहीं राजन तब तक सखी गई ये के आए सारी कहानी सिव संभू की सारी कहानी सिव संभू की राजा जी से रही बताए भगिया में एक बूरा जोगी दो सिस्यों को संग बेठार अपने को गिरजा का दूला हसास करके रहो बताए सोच गई तब राजा है मन चल सिव संकर है वही बुझाए बड़े गुड़ी और बड़े सामने पंडित जीते रहे बताए फिर क्यों ऐसा रूप भयानक सिव जी बना गए है आई किया परोह इतने है दोका किया परोह इतने है दोका रहे जिया मैं भोधे लगाए पहले गर मालुम जो होता एसी गलती करता ना आई संग भिकारी के अपनी बिटिया ब्याहे के अनुमती देता ना आई बाते सुन पति पन वेश्वर की मेना आसू रही बहाई देख पिता माता को चिन्ति गिर जा रही बहुत घवराई एक सकी को पास बुला कर लिख कर पत्र दिया है थमाई कहा सकी तुम जल्दी जा कर कहा सकी तुम जल्दी जा कर सिव को दो यही पत्र पढ़ाएं कह देना परवती आपकी आपको दी है पत्र लिखाएं है सिवी संकर ओ घड़िदानी पढ़े उत्तर दीजे हरसाई पढ़ने लगे है पत्र सिवी संभू पढ़ कर रहे मगन मुसिकाई है देवों के देवे महादियो बिनती करू में सीस जुकाई सब नहीं आपको जाने सकेंगे दीजे मुझ पक्रपाबर शाई कामे देव से भी सुन्दर तने कामे देव से भी सुन्दर तने क्यों उसको है दिये सुझाई सुन्दर दूला बन कर स्वामी अंगना मेरे जाओ आय रोते पिता म मैंना रोती आपकी लीला कही न जाए करिये मत परिसान प्रभूजी करू प्राथ नासी से जुकाई उतर दिये प्रभूजी लिखकर कई सकी है महल में आए पढ़कर पत्री खुसी हुई गोरा होला चले बरात सजाए बुढे बेल पे बेठे बाबा बुढे बेल पे बेठे बाबा ठुमका रही बराते लगाई जोले में से ओ घड़ दाने रहे निकाले बराते दिखाए बिछ्छू ततायाए सांपे बिसीले कूंद कूंद रहे ढोले बजाए भूत पिसाज दैते और निसचर साने बराते की रहे बढ़ाए किसी की एक आँख हुई गायब फिर भी ठुमका रही लगाए किसी की बिलकुल मुंडी गायब फिर भी रहा खूब दोड़ी लगाए देखे बराते प्रजाडर करके देखे बरात प्रजाडर करके छुप गई अपने घारों में जाए देखे के रोती में नारानी केसे साधीक रहे कराए गुसे से धिकार रही है रहे पुरोहित जी समझाए दुखी है मांचल राजा हो गई बेटी को गया न रख लिवाए हो गया घोरे अनर्थे ये मुझ से बहुत जी आरा घबिराए देख पिता को दुख से पागल पारे बती रही धीरे धराए ब्रत की चंता करते हो क्यूं ब्रति की चिंता करते हो क्यों सिवजी लीला रही दिखाए नहीं लगेगा पापे आपको ब्रति रहे हो क्यों घबिराए राजाजी के संग समंधी उनिके निकट गई है आई कहने लगे हैं ब्राता पहले योगी राज को लो अजमाई कर लो परिक्चा पहले चल कर नहीं तो भारी धोका हो जाए अगर बुराई नहीं कुछ उसमें कर दो सादी तुम हर साए चले परिक्चा शिवगी लेने चले परिक्चा सिवगी लेने रहो जिया बहुत अई घबिराई सिवगे पास पहुँच कर राजा कर पिर्णा में कुछी से जुगाए देख ससुर को पास में अपनी बोले सिवजी बात चिताए रक्षा करना तुम बेला की नसे के मारे चला न जाए रोना धोना बंद करो तुम क्या चाहिए बोलो हर साए बोले दोनों मिलकर सिस्से अब तो भूक सही न जाए कुछ खाने को दो बाबा जी कुछ खाने को दो बाबा जी नहीं तो प्राण बचेंगे नाए लग समझाने उनको समभू थोड़ी देर लो भूक दबाए उसके बाद राजा जी तुमको बढ़ियन भोजन देंगे लाए त्रिप्त हो जाना खा कर प्यारो प्रत परेशान कर तुम नाए फिर भी रोता सिस्दुलारे गुर्वर भूक सही न जाए धीर धरो जब ब्याह हमारा गिर जासे होगा हर साई धीर धरो जब ब्याह हमारा भीर धरो जब ब्याह हमारा गिर जासे होगा हर साई बाल को उसी पल तुम भी आना भोजन बढ़ियां जाओगे पाई अभी ब्याह में देर बहुत है जब तक करिये कोई उपाई चारे दुनों से हम नहीं खाए बिन खाए अब चला न जाए उड़ जाएंगे प्राण पखेरू अगर नहीं कुछ हुआ उपाई सुन सारी बात हमन चल बोले सिवजी से हैं वात चेताई अगर अग्या याप की हो बे अगर अग्या याप की हो बे करते बिन तीसी से जुकाई आपके भूके सिसे हैं बेठे खाना दू मैं इने खिलाए रोते हुए हैं बेदो बालक राजा जी से बात चेताई अगर चलेंगे साथ मेरे जन तब ही जाएंगे हम मुसकाई बरनाईयों ही रोते रहेंगे बात को कहते सिस चिताई तब बोले सिवजी है राजन इनको भोजन दो करवाई बढ़िया खाना पानी देना बढ़िया खाना पानी देना अपने हाथों आप ले आए चले हैं दोनों महले में खाने राजा जी को साथ लिवाए खाना खाने बेठे दोनों खाना आया थार सजाई एकी बार में सारा खाना खागाए दोनों जी लल चाए और मंगाई राजा खाना कहते दोनों बात चिताई फिर खाना आया दोनों को दोनों खा गई तो रत उठाए ओरे मंगाओ भोजन राजा ओरे मंगाओ भोजन राजा भूखे दोनों राई चिलनाई खा गई सारा खानाओ निकाओ राजा देख गई घबिराई पीने लगे पानी माँग के रहे हिमाचल जी घबिराई खत्म हो गया पानी नगर का फिर भी प्यासे सिस चिलनाई किहने लगे कुछ और पिला दो कच्चा अन ये दिखे दिखाई खा गई दोनों एक ही बार में देख गई राजा घबिराई पास बुला कर पंडित जी को पास बुला कर पंडित जी को लगे पूछने है मुनिराई सत बता दीजे तुम मुझे को कहन लगे अचरज समझाई कोन है सन्यासी बोलो मुझे रहा नहीं कुछ सुजाई तब बोले है पंडित बाबा सिवजी शम गए है आई आपकी पुत्री जग दंबाई धन है आपी से जनमाई फिर भी नहीं संतुष्ट हुए है पूछने लगे उमा से जाई बेटी मुझे को सत्त बताओ बेटी मुझे को सत्त बताओ जोगी कहां से गया है आई हसने लगी पिता पर अपने उमा भावानी मोचोराई जब तक प्रगट हुए नारद जी सुन्दर बीडा रही बजाई की अपना मेह मन चल जीने मुनिबार को है सीस जुकाई हस कर लगे बताने नारद सुनिये राजन ध्यान लगाई यही है तीनों लोकिक स्वामी सारी बात कहे समझाई पति पतिनी तुम धन्ने हो दोनों पति पतिनी तुम धन्ने हो दोनों दिये सक्ति का ज्यानी बताई आदि सक्ति मा जग दंबा हैं पारे बती घर आपके आई क्रपा आपके उपर की है सुनिये राजन ध्यान लगाई चूर हुआ अभिमान तुरत है चले है राजा सीस जुकाई पहुच वहाँ जासिर संकर जी फेल मदारी रही दिखाए हाथ जोड कर राजा बोले हे सिव जी दो दाया दिखाए भूल हुई मुझे से बड़ी भारी भूले हुई मुझे से बड़ी भारी आपको मैं पहचाना नाई लज्य तिरा जाज सिव से बोले सरणा गट को ले ओ उठाए मगन हुए सिव संकर उस दम केहने लगे बात समझाए अहिंकार हो गया तो तुमको राजा खड़े है मो लटकाए बोले संभू मैं खुस हूँ तुम पर मागो बर मुझे से हर साए हे भगवन अपराद छमाओ अपना भकत लो हमें बनाए अब नहीं गलती मुझे से होगी अब नहीं गलती मुझे से होगी गया सरण में आप क्यार खुस होकर तुम नंगर को जाओ मन डप जाकर लेओ सजाओ ब्याहिकी सुरू करो तैयारी ले बरात में रहा हूँ आए चल दिये राजा नंगर को अपने देखे भारी अचरा जिखाए खाना पानी सब का जस तस अपने जगह पे रहा सुहाँ चले बरात की अगवानी में पतनी सहत रहे मुसिकाए इधर बजा कर डवरू भोला इधर बजा कर डवरू भोला लिये सगरी बारात चुटाए बन गए भोला सुन्दर दूला बैलों को भी लिया सजाए रूप सुहाना सिव शंकर का देखे के मोहित मन हुई जाए आगे आगे चले भोल बाबा पीछे स्रश्ती रही है आए देखन परात सब नर नारी घर के छट पर गए है आए एक और ब्रमा एक और विशनू बीच में सिव संभू मुसिकाई पोहुची बराते है द्वारे पर भी पोहुची द्वारे पर बरात भी मंगल ध्वानी खूबे स्वाई नारी नवेली संग सहेली दूला देखे रही हार साई तीनों लोकों में इतना सुन्दर दूला कोई कहोगा नाए पर छन लगी है मेना रानी खुसी जिया में नहीं समाई सुब महूट तब ब्याहि कले कर गए पुरोहित जी है आए सिव जी मेहल के भीतर पहुची ब्रम्हा मंत्र रहे गाय सजकर आई पार बती जी सजकर आई पार बती जी हवन किये पंडित मुस्काई अगनी को तब साक्षी मान कर किये हिमा चल कन्यादान हात दिया सिव को गिर जाका पेला गई सुहानी आई साथ फेर सिव जी के संग में घूमिती पार बती सुक पाई स्वण सिंघासन पर बेठे हैं पार बती संग सिव मुसकाई सिंदूर माथप पार बती के हज कर सिव जी दिये लगाई कोवर घर में गई है भोला कोवर घर में गई है भोला रीती निभाग कर गई है आप दूसरे दिन बाराते रुकी है सभी रहे आनन्द उठाए से बाखु बहमान चल कर रही रिस्ते दारों का हरिसाए तीसरे दिन भी हुई सभी बिदाई कई बारात केलास में आई किसम किसम के उश्व होते दियोता ठुमकर रही लगाई चारों और अनन्द हो गया कीरिती सिव की रही है गाई पीता में लिखता सिव को मना करे सिरी चरणों में सिस जुकाई संजो आलहा रही सुनाए भग तो सुने ना ध्यान लगाई झालहा प्रॉकाई